Welcome engineers, आज हम UPPCL JE civil engineering के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके SSC JE, UP triple S C JE, UP Jal Nigam JE व UP RUVNL JE के लिए भी इम्पोर्टेंट हैं। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि कोई भी एक क्वेश्चन आपकी लाइफ चेंज कर सकता है। आपका पहला क्वेश्चन है, number of arithmetical check in rise and fall method is. आपका एक मेथड होता है राइज एंड फॉल, इसमें अंक संबंधी चेक की संख्या कितनी होती है? ऑप्शंस दे रखे हैं आपको, एक होती है, दो होती है, तीन होती है या फिर चार होती है। आपके राइज एंड फॉल मेथड में अंक संबंधी चेक की संख्या होती है तीन। ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है आपका पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग से, Which of the following sewage treatment unit has a parcel flume? नीचे आपको कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं और आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सी सीवेज ट्रीटमेंट यूनिट आपकी पार्सल फ्लूम है। Trickling filter, oxidation ditch, grit chamber या फिर एरिएटेड लेगून। पार्सल फ्लूम है आपकी ग्रिट चेम्बर, ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which coagulant is widely used for sewage treatment? यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके सीवेज ट्रीटमेंट में सबसे ज़्यादा किस कोगुलेंट का यूज किया जाता है। लाइम का करते हैं, एलम का करते हैं, फेरिक क्लोराइड का करते हैं या फिर फेरिक सल्फेट का करते हैं। आपके सीवेज ट्रीटमेंट में सबसे ज़्यादा यूज करते हैं फेरिक क्लोराइड का। ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash are used for pipes laid in rivers with uneven bed. आपसे पूछा है अनियमित सतह वाली नदियों में कौन से पाइप डाले जाते हैं? मैकेनिकल जॉइंट का यूज करते हैं, फ्लेक्सिबल जॉइंट का यूज करते हैं, सॉकेट जॉइंट का यूज करते हैं या फिर स्पाइगोट जॉइंट का यूज करते हैं। तो यहाँ पर यूज करते हैं फ्लेक्सिबल जॉइंट का, ऑप्शन बी आपका राइट रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, in smooth pipes if R represent Reynolds numbers, friction factor for turbulent flow is given by. आपके स्मूथ पाइप में यदि आर जो है रेनाल्ड नंबर को दर्शाता है तो टर्बुलेंट फ्लो है तो जो है फ्रिक्शन फैक्टर क्या होगा? ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, zero point six four upon R होगा, सिक्स फोर अपान आर होगा, zero point three one six upon R होगा या फिर zero point three one six upon R होगा। आपका ऑप्शन सी राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, in a graphical method of obtaining flow nets if the lowest flow line conform to the bottom boundary conditions the flow net. यहाँ पर पूछा गया है कि फ्लो नेट प्राप्त करने के लिए आपकी ग्राफिकल विधि में यदि सबसे नीचे की फ्लो रेखा बाउंड्री कंडीशन के साथ मेल खाती है तो फ्लो नेट जो है आपका क्या होगा? ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इज करेक्ट, फ्लो नेट आपका करेक्ट रहेगा, नीड्स ए स्मॉल एडजस्टमेंट, थोड़े से सुधार की आवश्यकता होगी, या नीड्स ए बिगर एडजस्टमेंट, बड़े सुधार की आवश्यकता होगी, या फिर कांट बी करेक्टेड, सुधारा नहीं जा सकता है। आपका ऑप्शन ए जो है वो राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर से है। If in a truss the number of joint is J and members M, then the numbers of members in the truss will be. यहाँ पर आपसे पूछा है कि एक ट्रस में नंबर ऑफ जॉइंट जे हैं और मेंबरों की संख्या एम है, तो आपके ट्रस में नंबर ऑफ मेंबर्स की संख्या क्या होगी? तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला दे रखा है, एम बराबर two J minus three, option C आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एक स्टील रूफ ट्रस में रिवेट की मात्रा ट्रस के टोटल भार के कितने परसेंट होगी? आपको ऑप्शंस दे रखे हैं, टेन परसेंट होगी, टू पॉइंट फाइव परसेंट होगी, फाइव परसेंट होगी या फिर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट होगी।
ये होगी फाइव परसेंट, ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका इरिगेशन इंजीनियरिंग से है। A number of filtration wells are connected through porous pipe to a sump well known as. यहाँ पर आपसे पूछा है कुछ फिल्ट्रेशन कुएं जो आपस में पोरस पाइप के द्वारा एक सम्प कुएं से जुड़े होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ओपन वेल कहते हैं, स्प्रिंग्स कहते हैं, रेनी वेल कहते हैं या फिर जैक वेल कहते हैं। आपका ऑप्शन डी राइट रहेगा, इन्हें कहते हैं जैक वेल। अगला क्वेश्चन आपका बिल्डिंग मटेरियल से है। Frog is provided into the bricks to. आपकी ईंट में एक साइड प्लेन होती है और एक साइड में एक गड्ढा होता है जिसे बोलते हैं फ्रॉग। तो वही आपसे पूछा गया है कि फ्रॉग जो है ईंटों में क्यों दिया जाता है। इंडिकेट्स द मैन्युफैक्चरिंग नेम या फिर मोर्टार के साथ में की ज्वाइंट देने के लिए। और आपको नीचे ऑप्शंस दे रखे हैं कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है आपका सही है। आपका ऑप्शन सी राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका बिल्डिंग मटेरियल से है। If applied load is dash the strength of timber is maximum. यहाँ पर पूछा गया है कि लोड लगने पर टिम्बर की जो स्ट्रेंथ होती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है। आपको ऑप्शंस दे रखे हैं पैरेलल टू ग्रेन या फिर ग्रेन के 45 डिग्री पर या फिर परपेंडिकुलर टू ग्रेन या फिर सेम इन ऑल डायरेक्शंस। तो टिम्बर की स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है parallel to grain, option A आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है which type of flooring is suitable for use in church, theatres, public libraries and other place where noiseless floor covering is desired. यहाँ पर आपसे पूछा है कि आपके चर्च, थिएटर, सभा भवन व अन्य स्थानों पर छत में जो है नॉइजलेस के रूप में किस मटेरियल का यूज किया जाता है। ऑप्शंस दे रखे हैं, कार्क फ्लोरिंग का यूज करते हैं, वुडन फ्लोरिंग का यूज करते हैं, लिनोलियम फ्लोरिंग का यूज करते हैं या फिर ग्लास फ्लोरिंग का यूज करते हैं। नॉइजलेस फ्लोर के लिए यूज करते हैं कार्क फ्लोरिंग का, ऑप्शन ए आपका राइट रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका सर्वे इंजीनियरिंग से है। अनेक रेडियस वाला कर्व जो किसी सर्कुलर कर्व और सरल रेखा के बीच में लगा हो वो क्या कहलाता है? उसे सुपर एलिवेशन कहते हैं या वर्टिकल कर्व कहते हैं, ट्रांजिशन कर्व कहते हैं या फिर कंपाउंड कर्व कहते हैं। तो इसे कहते हैं ट्रांजिशन कर्व। ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, theodolite is an instrument used for. Theodolite का यूज कहाँ पर करते हैं? आपको ऑप्शंस दे रखे हैं, लेवल ट्यूब के कैपेस्टन हेडेड नट को कसने के लिए, या फिर वर्टिकल एंगल को मेज़र करने के लिए, या फिर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल दोनों को मेज़र करने के लिए, या फिर सिर्फ हॉरिजॉन्टल एंगल को मेज़र करने के लिए। थियोडोलाइट का यूज करते हैं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल दोनों को मेज़र करने के लिए। ऑप्शन सी आपका राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, the substance tacheometry method is adopted when the ground is. किस ग्राउंड में जो है सब्सटेंस टैक्यूमेट्री मेथड अपनाया जाता है? जब भूमि आपकी एक जल निकाय हो, या फिर आपकी भूमि अंडुलेटिंग हो, या इंक्लाइनेड हो, या फिर फ्लैट हो। जब ज़मीन में राइज एंड फॉल ज़्यादा होता है तब इस मेथड का यूज करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, which of the following represent a travelling road in surveying. Surveying में जो आपकी ट्रेवलिंग रोड होती है उसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। आपका ऑप्शन ए जो है वो राइट रहेगा। अगर आप UPPCL JE के और पार्ट देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।